जहां तक सेंसर बोर्ड का सवाल है तो इस फिल्म को लेकर कापी वीवाद सीड़ा हुआ है और सेंसर बोर्ड ने भी इस फिल्म को 80 कटों के बाद रिलीज करने का फैसला अभी दिया है द्रक्स इतनी बुरी है ये फिल्म जो है न अगर ड्रक्स पर बनाई गई है तो इसके उपर जो पंजाब का नाम दिया गया है वो बिल्कुल हटा देना चाहिए क्योंकि पंजाब बहुत अच्छा है और एक सोने की चडिया है वो जो मुवी बन दिया है वो तो जर्शाका के लिए हां तो उस मुवी के लिए तो पंजाबिया नो की अभजेक्शन है जाब नोगे नामिया झान गड़ा वजी है कि पंजाब पंजाब और तक एक एजनांदा स्टेट है जते लोगं वाँसे अनाज पैदा हूंत है और जिते आज पेदा होंदा उत्तुना नौजवानी जे ड्रक्स लेंड लाप पया और पजाब दा नाम उत्ते जोड़ा जा रहे हैं असी ठीक नहीं संजा कि पजाब दा नाम हटाया है पर पजाब की लेना देना है पुआ जटाये और ड्रक्स ने माम लेचा साध़ा कोई रोल नहीं हो जाओगा नासरी करांगे। तो आप क्योंकि पंजाब से बिलोंग करते हैं पंजाब के लोगों से जुड़े हो तो आप किया रहा है कि इस फिल्म को बदलना चाहिए। नहीं बदलना चाहिए। को जो इतना नहीं गी को बिल्कुल बदलना कही विल्कुल बदलना चाहिए। कि यह दो मुवी तो सबके लिए बंती है ना वेरी बास उड़ता पंझाम असमय है एक क्या है उड़ता पंजाब इसा नहीं हो सकता ठीक है यह लोग बहुत लोगा जो बनाम कर रहे है इसको पंजाब को बनाम कर रहे हैं बहुत बड़ी शाजिशा प्जाब को वह शुरू से होता हुआ है यह आज की बात नहीं है बहुत पहले सालों का यह बनाम करते हैं पढ़ाइब को पुछ बात है पंजाब उड़ता-पंजाब को नाम चेंज करने चाहिए पंजाब की जगे कुछ और नाम रखना चाहिए ताकि पंजाब की इमेज खराब होने की बाद में जो रियल्टी है तो इसको रियल्टी को बताने में को दिक्कत नहीं इमेज ठीक अपनी जगे लगता है कि खराब ओते हैं इसको नहीं प्रौद कि पता चले चाहिए लोगों को आप सपोर्ट करते हैं इस चीज़ को किस मोवी का नाम उड़ता-पंजाब होन दिल्ली